हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं cremaffin syrup के बारे में कि क्या उसके यूजेस हैं, क्या उसके साइड इफ़ेक्ट हैं, सारे डिटेल में आज हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि cremaffin syrup किस प्रकार का होता है। यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि जो cremaffin syrup है वो इस टाइप का ऐसे करके होता है, इसके ऊपर क्रीमाफिन यहाँ पे लिखा होता है। अभी मैं आपको पास से भी दिखा दूंगा कि cremaffin syrup किस प्रकार का होता है और क्या-क्या इसके यूजेस हैं, पूरी डिटेल में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि cremaffin syrup का क्यों इस्तेमाल करना पड़ता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये एक प्रकार का जेंटल लैक्सेटिव होता है जो कि हमारी इंटेस्टाइन को स्मूथ करता है। ज़्यादातर केसेस में क्या होता है कि जब हम नॉन फाइब्रस फूड खाते हैं या फिर मैं कहूँ जंक फूड खाते हैं, जिसकी वजह से हमारे जो इंटेस्टाइन का वाटर प्रोडक्शन होता है या फिर मैं कहूँ वाटर को सोखने की जो क्षमता होती है वो ख़त्म हो जाती है। उसके बाद जो बॉल मूवमेंट होता है हमारी आंतों का, यानी कि आंतों की जो चाल होती है वो ख़राब हो जाती है, जिसकी वजह से कब्ज़ियत की शिकायत होती है। अक्सर देखा गया है, एक से दो लोगों में देखा गया है कि कब्ज़ियत की शिकायत बच्चों में भी पाई जाती है और बड़ों में भी पाई जाती है, क्योंकि आजकल का खान पीन ऐसा हो गया है, तेल ऐसे हो गए हैं, सड़े हुए तेल का लोग बना देते हैं। बाहर का जो स्टॉल लगी होती है फूड की, मैं कहूँ मोमोज़ चाउमीन, तो ये सब तड़े हुए तेल के अंदर बनाते हैं, जिसकी वजह से हमारी आंतों में डिस्टर्बेंस आ जाती है, उसकी चाल ख़राब हो जाती है, वो डिसफंक्शन हो जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि डॉक्टर जो होते हैं प्रिस्क्राइब कर देते हैं cremaffin syrup को। cremaffin syrup हमारी आंतों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और कब्ज़ियत में इसका बहुत अच्छा बेनिफिट एडवांटेज देखे गए हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या इसके यूजेस होंगे, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होंगे। और मैं आपको पहले ही बता दूं कि कोई सी भी मेडिसिन होती है वो अपने आप से या अपने मन से उसका इस्तेमाल ना करें, डॉक्टर की एक बार राय ज़रूर ले लें। हो सकता है कि वो आपके बॉडी के लिए हार्मफुल इफ़ेक्ट शो कर जाए, क्योंकि अलग-अलग मेडिसिन के अलग-अलग साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। देखिए, इस प्रकार का cremaffin syrup होगा। एबॉट कंपनी की तरफ से ये एक मेडिसिन होती है, एक फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट होता है। बात करें इसके अंदर क्या फॉर्मूला होता है, तो liquid paraffin and milk of magnesia oral emulsion, यानी कि इसको सिरप और इमल्शन कहा जाता है। ठीक है, इस टाइप का होता है। देख लीजिए, अगर आप फार्मेसी पे जाके इसको परचेज़ करेंगे तो इस टाइप का आपको ये मिल जाएगा। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में और इसके साइड इफ़ेक्ट और कितनी उम्र के पेशेंट को ये दिया जाता है।
दो फ्लेवर में आपको मिल जाता है क्रीमाफिन, पहला मिंट और दूसरा मिल जाता है मिक्स फ्रूट में। यूजेस की तरफ बढ़ते हैं तो हम जानते हैं यहाँ पे कॉम्पोजिशन लिक्विड पैराफिन मिला होता है 1.25 mg मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मिला होता है three point seventy five M G, sodium picosulfate होता है थ्री पॉइंट थ्री एम जी। तो पहला यूज़ है इसका ट्रीट Constipation. ट्रीट Constipation यानी कि जब आपको कब्ज़ होती है एक से दो दिन की, तीन दिन की, चार दिन की, जब भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब कर देते हैं, जो कि नॉर्मल Constipation होती है। पाइल्स Constipation में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि आपको जब सूखी बवासीर होती है तो आपका जो पेट होता है, जो कब्ज़ियत होती है वो बढ़ जाती है, ठीक है। देखा गया है कि ज़्यादा Constipation होने की वजह से ही आपको पाइल्स हो जाती है, तो इस वजह से आपको पाइल्स Constipation में क्रीमाफिन इमल्शन को दिया जाता है, ठीक है। थर्ड है पोस्ट एंड प्री ऑपरेटिव। तो अगर आप ऑपरेशन से पहले आपको Constipation है और ऑपरेशन के कभी-कभी ऑपरेशन होता है इंसान का तो उसके बाद भी उसको Constipation हो जाता है। ये ज़्यादातर वुमेन में देखा जाता है जब उनको सीज़र हो रहा होता है, उनका जब उनका सीज़र होता है तो उसके बाद उनको Constipation हो जाता है, तब डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर देते हैं क्रीमाफिन को, ठीक है। अब बात करते हैं fourth, increase bowel movement. Bowel movement का मतलब होता है जो आंतों की चाल होती है उसको ये बढ़ा देता है। आंतों की चाल बढ़ जाएगी तो जो अंदर खाना होगा वो अच्छे से पच पाएगा, जिसकी वजह से वो एक्सक्रीट हो जाता है और Constipation नहीं होती है। फिर है फिफ्थ है ड्राइंग वाटर इनटू इंटेस्टाइन, यानी कि जब आपकी आंतें सूख जाती हैं, ठीक है, आंतें सूख जाती हैं तो जो हमारी आंत होती है वो वाटर का एब्जॉर्प्शन कम कर देती है, ठीक है। तब जो है Cremaffin syrup पीने के बाद में जो हमारी आंत होती है वो वर्क करना सही से शुरू कर देती है और वाटर का एब्जॉर्प्शन उसके अंदर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हमें Constipation नहीं होता है। फिर है हमारा सिक्स्थ यूज़, वो है reduce too much stomach acid. अब क्या होता है कि जैसे कि आपने कुछ खा लिया है, आपके पेट के अंदर पड़ा है वो और आपको जो है स्टूल पास नहीं हो रहा, तो वो अंदर ही अंदर सड़ता जाता है और एसिड में बन जाता है, जिसकी वजह से आपके पेट में एसिडिटी होती है। तब क्रीमाफिन को पिलाया जाता है, क्रीमाफिन को डॉक्टर सब्सक्राइब कर देते हैं, प्रिस्क्राइब कर देते हैं, जिससे ये होता है कि आपका जो स्टोमक के अंदर एसिडिटी क्रिएट होती है, ठीक है, वो शांत हो जाती है। सेवेंथ यूज़ है रिड्यूस हार्ट बर्न, यानी कि अगर किसी इंसान के सीने में जलन हो रही है, बहुत तेज़ जलन हो रही है, तो वो इस सिरप को पी ले, उसके बाद उसकी जो जलन होती है वो कम हो जाती है, दूर हो जाती है। एट्थ है फूड इंजेशन, यानी कि अगर आपको खाना पच नहीं रहा है, ठीक है, आपको वॉमिट हो जाती है जब भी Cremaffin syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओवरऑल यही यूजेस थे Cremaffin syrup के। बात कर लेते हैं कि तीन से ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं उसको डॉक्टर प्रिस्क्राइब कर देते हैं सिरप। बात करें तीन साल या चार साल पाँच साल के जो बच्चे होते हैं, छः साल अठारह साल के कम के जो बच्चे हैं वो उसको पी सकते हैं, पर तीन से बिलो नहीं होना चाहिए इंसान जो इसको कंज्यूम कर रहा है। और बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो साइड इफ़ेक्ट में बस ओवर कंजप्शन इसका कर लिया, ओवर क्वांटिटी से ज़्यादा आपने इसको पी लिया तो वॉमिट शुरू हो जाती है। I hope आप अच्छे से समझ गए हो Cremaffin syrup के बारे में।